दोस्तों, इस वीडियो को देखिएगा ज़रूर, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। एलईडी टीवी में एक फॉल्ट आता है जिसका सोल्यूशन आप आसानी से कर सकते हैं। ये 24 इंची एलईडी टीवी है, टी पी वी छप्पन इसका मॉडल नंबर है इसके बोर्ड का। और जैसे मैं यहाँ पर देखिए अभी ऑन करूँगा इसको, स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ और इसमें ग्रीन लाइट जल गया है। और जब इसकी स्क्रीन पर देखिए ऑन हो जाता है तो इसकी स्क्रीन पर एक सेकेंड के लिए आ, इसकी कंपनी का नाम आता है और ये फिर से बंद हो जाता है। इसमें रेड कलर का लाइट आ जाता है या फिर से स्टैंड बाय पे चला जाता है। ये प्रॉब्लम कहाँ से आता है? अब सबसे पहले तो आपको यहाँ पर सारी वोल्टेज चेक करनी है, 12 वोल्ट 5 वोल्ट सब कुछ आपने चेक कर लिया और उसके बाद आपको यहाँ पर बैकलाइट सेक्शन पे भी वोल्टेज को चेक कर लेना। अब वैसे तो सारी वोल्टेज चेक करना ज़रूरी होता है, लेकिन स्पेशली ये फॉल्ट कहाँ से आता है, 3.3 वोल्ट और 1.8 वोल्ट प्रॉपर ना बनने की वजह से। अब यहाँ पर देखिए मैंने इस फॉल्ट का सोल्यूशन कर लिया है और यहाँ पर किस माध्यम से होता है, ये जो आईसी लगी हुई है ट्रिपल वन एट आईसी या ग्यारह अठारह आईसी से बोलते हैं, डुअल वोल्टेज रेगुलेटर आईसी होती है। इस आईसी से प्रॉपर वोल्टेज ना बनने की वजह से ऐसा होता है। अब मैंने आईसी चेंज कर दी है और इसकी जो वोल्टेज है देखिए पाँचवें और छठे नंबर की पिन पे 3.3 वोल्ट मिलनी चाहिए और सात और आठ नंबर की पिन पे 1.8 एक्यूरेट आपको मिलनी चाहिए। अगर ये और हाँ चौथे नंबर की पिन पे 5 वोल्ट तो आपको मिलेगी जो कि इस आईसी में इनपुट होती है। बस ये तीनों वोल्टेज अगर यहाँ पर प्रॉपर है तो आपकी टीवी में ये प्रॉब्लम कभी भी नहीं आएगी। तो यहाँ पर इस आईसी को चेंज करने से इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आसानी से हो जाता है। अब काफ़ी लोग इसको अदर फॉल्ट मानते हैं, बट ये फॉल्ट इसी सेक्शन से ज़्यादातर बनता है। अब देखिए नो सिग्नल यानी कि इसको ऑन करके इसमें इस तरीके से आ गया है। अब मैं इसको पूरा फिट करूंगा और आपको दिखाऊंगा। और हाँ, जब भी ये काम करें तो वोल्टेज हमेशा प्रॉपरली चेक करें, हर जगह के लिए एक्यूरेट वोल्ट हमेशा बनना चाहिए। अब मैं चलिए इसको ऑन करता हूँ। अभी स्टैंड बाय से इसको रिलीज कर लिया मैंने और देखिए कंपनी का नाम प्रॉपरली लिखा। दोस्तों इस फॉल्ट में लंबा वीडियो इसलिए नहीं बना पाया क्योंकि मैं ये भी शॉप में काम कर रहा था, तो ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, काफ़ी कस्टमर आते हैं तो बीच बीच में दिक्कत भी होती है, तो शूट नहीं कर पाता हूँ प्रॉपरली। हालांकि फॉल्ट बता दिया, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। शुक्रिया।